हेलो बच्चो आशाय आप स्वस्थ होंगे खुश होंगे और अब हम तिसरा लेक्चर लेके मैं हरीश शर्मा आपके सामने उपस्तित हूँ और चप्टर एक प्रिमेर संख्याएं और हम पिछले उसमें लेक्चर में कर रहे थे साचरियता का गूं हमने पूर्ण संख्याओं के लिए किया था अब पूर्ण आंकों और प्रिमेर संख्या के लिए करेंगे और उसके बाद फिर आगे बढ़ेंगे हम एक दसमलो एक एक्सरसाइज के लिए देखें आप थोड़ा सा ध्हान से और तसली से इन बातों को समझें क्योंकि ये सभी सवालों का आधार हैं ये बातें अगर हमें समझ में आएंगी तो ना केवल इस कक्षा में बलकि बड़ी कक्षाओं में भी आपको आसानी रहेगी अब हम साचारीयता कागुन पूर्णांकों के लिए और आपको पता है हमारे पास चार संक्रियाएं हैं और वो चारों संक्रियाएं क्या हैं योग व्यवकलन यानिके घटा गुनन यानिके गुना और भाग उन चारों के लिए केवल एक एक उधारन लेकर हम जल्दी-जल् कि हमारे पास यहां पर तीन संख्याएं होंगी योग में हम पहले दो को जोड़ेंगे और तीसरी उसमें मालिया संख्या एक दो तीन है तो हम दो और तीन को जोड़ेंगे दूसरी और तीसरी को और पहली में जोड़ेंगे फिर हम क्या करेंगे पहली और दूसरी को जोड़े करेंगे फिर उसके जोड़ को तीसरी में जोड़तेंगे यदी योग समान आता है तो हम कहेंगे के पूर्नांक जो है達 योग के सहाचारिये हैं तो ऐसे ही हम उधान लेते हैं के पहले योग के लिए कि चारो संक्रियाओं के लिए यह हमने करना है योग के लिए हम केवल एक उधान लेंगे कि योग के लिए सहाचारिय है या नहीं है पूर्णांक में मालिया हमने पूर्णांक में उधान ले लिया माइनस पांच पलस मालिया चार और माइनस पलस माइनस दो ले लिया सभी पूर्णांक है ये भी पूर्णांक है ये भी पूर्णांक और ये भी पूर्णांक है आप इसका इसको हल कीजी माइनस पांच यूंका तू फिर आगे पलस है पहले ब्रैकेट को हल करते है माइनस पलस माइनस ब्रैकेट बीच में यानि कि गुना है पलस और माइनस की गुना से क्या होता है माइनस ही आता है तो चार माइनस दो यानि कि क्या उत्रा गया हमारा माइनस पांच पलस चार में से दो गया दो और माइनस पांच और पलस दो कितना उत्रा गया माइनस तीन दूसरा इसको हम किसी तरह कर सकते हैं कि पहले दो को पहली स्थिती में हमने क्या किये ये दो नो ली और ये इधर पहली संख्या को अलग कर दिया अब पहली दो को जोड़ दो और फिर तीसरी के साथ यानि पहली दो संख्याएं इकठी कर ली हमने और उसमें हमने तीसरी संख्या जोड़ दी यह करते हैं साचारिय में एक बार क्या करते हैं मालिया तीन संख्याएं हैं हमारे पास A, B और C, हम क्या करते हैं पहले इन दो को जोडते हैं, फिर उसमें इसको जोड़ेंगे, फिर इन दो को जोड़ेंगे, फिर इसमें जोड़ेंगे, अंत में हम इसके बाद करेंगे तो देखे, इस और इसका उत्तर कितना होगा, माइनस 5 और माइनस दो बराबर है कितना होजएगा माइनस तीन इस थीती में माइनस तीन इस थीती में माइनस तीन यानि कि या तो आप पहले इन दो को जोड़ के फिर उसमें ये जोड़ लीजे या पहले दो को जोड़ के इसमें ये जोड़ लीजे उत्तर एक ही आएगा हम ये भी कर सकते हैं इसको और इसको पहले जोड़ लो फिर उसमें ये जोड़ दो तब भी उत्तर ये ही आएगा कहने का ताथ पर ये है अगर हम इसका रजल्ट निकालें तो क्या रजल्ट निकलता है कि हम अगर एक संख्या A लेते हैं एक संख्या B लेते हैं और एक संख्या C लेते हैं पहले हम B और C जोड़ देते हैं और फिर उसके बाद हम A और B या फिर हम A और B जोड़ के उसमें C जोड़ते हैं दोनों सदैव क्या होते हैं समान रहते हैं ये सहेचरियता का गुन है यान इन दो संख्याओं में, दूसरी और तीसरी जोड के उसमें पहली जोडो, चाहे पहली और दूसरी जोड के उसमें तीसरी जोडो, योग समान आएगा, और समान आएगा तो हम क्या कहेंगे, पुर्णांक, योग के लिए सहाचरिये है, जो के लिए क्या ही साचरिय है अब इसी तरह से हम व्यवकलन का लेते हैं दूसरा गूं किसका लेते हैं व्यवकलन का व्यवकलन में हम यहां और यहां यह जो पल ऐसा इसमें माइनस करेंगे बस और कोई अंतर नहीं और हम देखेंगे कि क्या वो बराबर आते हैं या नहीं आ साथ चलो पलस दो हमने यह संख्या ले लिए इसको आप सोल करो करो इसको माइनिस पाँच सोरे या माइनिस लेना है कि व्यवकलन है सारा माइनिस लेना है माइनस दो कितना हो गया माइनस नो और ये माइनस और माइनस कितना हो जाएगा पलस तो माइनस पाँच पलस नो बराबर कितना उतरा गया चार या फिर आप यूं कर लिजे माइनस पाँच माइनस माइनस साथ पहले इन दो संख्याओं को ले लो साथ माइनस का है इस करके और फिर आप माइनस ये दो ले लिजी वही है पहले हमने लास वाली दो कोई कठा किया फिर पहले वाली दो कोई कठा कर लिया तो अब इसको दोनों को कीजी सो माइनस पांच और माइनस और माइनस क्या हो जाएगा पलस साथ और माइनस दो ये क्या उत्तर आया इसका उत्तर आया दो माइनस पांच पलस साथ दो गया दो माइनस दो कितना आगया सुन ले बराबर नहीं है इसका मतलब यह यह व्यवकलन के लिए कौन सी संक्रिया लगा रहे हैं व्यवकलन तो क्या ये विवकलन के लिए सहचरिये हैं? नहीं है तो आप क्या यहां पर कोई हो सकता है, यह माइनस का हो सकता है, यह भी माइनस पलस कुछ हो सकता है लेकिन ये दोनों आपस में जो इनके बीच के चिन रहेंगे वो माइनस के ही रहेंगे क्योंकि यहां व्यवकलन है लेकिन यह संख्याएं जो है वो पलस या माइनस की कोई भी हो सकती है तो हम क्या लिखें यहां पर पूरुनांग व्यवकलन के लिए साचरिय नहीं है अब अगला गुण लेंगे गुणन तिसरा क्या लेंगे हम यहां पर यानि कि यह जो बीच में दो जगे माइनस था इससे पहले वाड़ी में दो जगे पलस था अब इन दोनों जगे क्या रहेगा गुणा रहेगा गुणन के लिए लीजिए माली हम वही कर लेते हैं माइनिस पाँच गुणा में माइनिस साथ गुणा दो यही था न यहाँ पर माइनिस पाँच माइनिस साथ और दो था यहाँ पर चीनियों माइनिस का था माइनिस का था फेले आप इन दोनों की गुणा कीजिए क्या जएगा minus 5 गुना bracket में minus 7 और 2 की गुना minus 14 क्योंकि जब भी गुना करते हैं यदी गुना करते वक्त 1 minus का हो या 3 minus के हो या 5 minus के हो यानि विशम संख्या में minus के हो तो उत्तर minus आता है और यदी 2, 4, 6, 8 संख्या में minus हो तो पलस उत्तर आता है तो अब यहां पर देखिए हमने इन दो की क्यों है दो में से एक माइनस का है तो उत्तर माइनस का अब यह दोनों माइनस के गुणा करेंगे तो माइनस और माइनस दो है तो माइनस और माइनस क्या पलस और चोदा पंजे सत्त, उत्तराया सत्त अब हम न दो को कर लेते हैं पहले माइनस 5 गुना माइनस 7 इन दो को ले लिया क्योंकि सहाचरिये में तो ऐसे ही करते हैं ना, और फिर उसके साथ गुना 2, पहले इन दोनों की गुना करनी है, आप देखे कितने की गुणा कर रहे हैं इन दो की और यह दोनों माइनस कितने है दो होगे तो दो होगे या चार हो या च्छे माइनस क्यों तो क्या बज गुनन के लिए साहचरिये हैं या होते हैं एक ही बात है देखे बहुत सारे बच्चे कन्फ्यूज हो जाते हैं कि माइनिस माइनिस को जोडते वक्त भी पलस कर देते हैं नहीं जोडते वक्त ऐसा नहीं करना है माइनिस और माइनिस को जोडेंगे तो हमेशा माइनस ही आएगा लेकिन माइनस और माइनस को गुणा करेंगे तो पलस आएगा गुणा और जोड़ अलग लग रखेंगे उनको इसके बाद भाग भाग के लिए और देखते हैं चोथी संक्रिया हमारी भाग भाग के लिए क्या होता है देखिए वही ले लेते हैं या कोई और ले लो कोई आपकी मर्जी है माइनस पांच जो भाग हो जाते हैं वो ले लेते हैं आसानी से चलो भाग ले लिया हमने कोई बात में माइनस आठ भाग आप माइनस से चलो इस बार यहाँ पर भी minus ले लिते हैं, कोई बात में, यह भी देखिए, पुरोणांक है, तो पहले इन दो को भाग कीजिए, minus 5 भाग, आपको पता है, minus 8 भाग का मतलब, इस दो को निचे लियाओ, minus से minus कट गया, 2 दो नी 4, या सिधा एकर दो, आपको पता ही है कि 8 को 2 से पांच भाग चार क्योंकि इसको इससे भाग किया माइनस से माइनस कट गया और दो चुके आठ चार उत्तर आया तो माइनस पांच ये था भाग इसका उत्तर कितना आया चार तो माइनस पांच भाग चार क्या उत्तर आ जाएगा माइनस पांच बटे चार चलो बटे में रख भाग माइनस दो अब इन दो को साहिद आप समझ के होगे सहाचारिय क्या होता है हमने पूरुन संख्या के लिए क्या और अब पूरुनांग के लिए कर रहे हैं अब और आगे हम मतलब पहले आप इन दो किसी दो संख्या को लो तीसरी एक अकेली रहेगी उनको और फिर उसको छोड़ दो पहली दो को इकठा ले लो तीसरी अकेली रहेगी इस तरह से रखना अब माइन इसको भाग करेंगे तो क्या आएगा माइनिस पांच बटे माइनिस आठ इसका मतलब यही होता है ना भाग का मतलब बटे में ले जाओ और यह उतरा गया पांच बटे आठ भाग माइनिस दो अब आप देखिए पांच बटे आठ और गुणा में एक बटा दो क्योंकि भाग है ना ये तो भाग है तो एक बटा दो हो जाएगा और वो भी माइनिस का तो ये कितना उत्रा गया माइनिस पांच बटे 16 तो पहले इस थीती में आपका उत्रा रहा था माइनिस पांच बटे 4 और वैसे भी ये पूरुनांख थे और ये क्या बन गया प्रीमे संख्या ये पूरुनांख से क्या बन गया प्रीमे संख्या तो ये बराबर भी नहीं आए हैं अलग लगा गए इसका मतलब हम क्या कहेंगे कि ये इसके साचारिय नहीं है तो हम क्या कहेंगे पूरुनांक भाग के लिए सहाचरे नहीं है क्योंकि समान उत्तर नहीं आया अब थी किसी तरह से प्रिमे संख्याओं के लिए ये चारों संक्रियाएं लेंगे और उसके बाद हम एक्सरसाइज शुरू करेंगे सबसे पहले योग सहाचरिया है या नहीं देखे प्रिमे संख्या लेते हम मालिया कि हमने ले लिया दो बटे ती पलस आप ले लिजे पांच बटे चार पलस आपने ले लिया मालिया यहाँ पे माइनस दो बटे पांच पहले इनको दो को इकठा कर लिया यह प्रीमे है यह भी प्रीमे है और यह भी प्रीमे है माइनिस प्लस दो कोई भी हो सकता है तो मैं यह यह रख लिया आप चाहो तो प्लस भी रख सकते हैं आसानी से समझने के लिए चलो मैं प्लस कर लेता हूँ आपको आसानी से समझ में आ जाए तो फिर bracket की जुरुती नहीं है अब आप देखिए इसको इन दोनों का योग कर लीजी दो बटा तीन पलस चार और पांच का लगुतम आपको बताए बीस होता है फिर हम लगुतम को इससे भाग करते हैं हर से बीस को चार से भाग करेंगे उतर आएगा 5 और 5 को उपर गुना करेंगे 25 आजे पलस है तो पलस लगा देएगे अब बीस को हम 5 से भाग करेंगे उतर आएगा 4 4 को उपर गुना करेंगे 8 तो कितना आगया ये 2 बटा 3 इसके पीछे देखे लेते हैं क्योंकि हमें आगे भी करना है दो बटा तीन पलस 33 बटे 20 25 राट तेटिस अब 20 और तीन के अकाल घुतम लेंगे तो हमारा घुतम आएगा 60 और फिर अब 3 को 60 से बाग करेंगे उत्तर आएगा 20 20 को उपर गुना करेंगे 22 दूनी 40 आगे क्या है पलस फिर 60 को 20 से बाग करेंगे तो उत्तर आएगा तीन और तीन को उससे गुणा करेंगे तो 99 और ये कितना आ जाएगा 149 बटे साथ ये आ गया हमारा दूसरी स्थिति क्या हो सकती पहले और दूसरे को जोड़िए क्योंकि हमेशा हम दो पिछली लेते हैं फिर दो पहले वाड़ी लेते हैं दो बटा तीन पलस पांच बटे चार इसको पहले पलस उसमें दो बटा पांच अगर ये ही उत्तर आया तो इसका मतलब ये योग के लिए क्या है तो इसका मतलब ये योग के लिए साहचर ये है अब आप देखिए इसमें उसका लगुतम लीजिए तीन और चार का लगुतम बारा और फिर बारा को तीन से भाग करेंगे तो उत्तर आएगा चार और चार को उपर गुना करेंगे तो आठ फिर बारा को चार से भाग करेंगे उत्तर आएगा तीन और तीन को उपर पाँच से गुना करेंगे तो पंदरह और बहार 2 बटे 5 ठीक है और इसके बाद आप कितना आ गया है आठ वु पंदरह 23 23 बटे 2 बारा पिलस 2 बटे 5 अब 12 और 5 का लोग हुतम क्या आएगा 60 और 60 को 12 से बाग करेंगे उत्र आएगा 5 और 5 को 23 से गुणा करेंगे 23 पंजे 115 आगे क्या है पलस अब 60 को 5 से बाग करेंगे तो उत्र आएगा 12 और 12 को 2 से गुणा करेंगे तो 24 और ये फिर आगया 149 बटे 60 149 बटेशा दोनों स्थीटियों में समान उत्तरा है तो हम क्या कहेंगे कि प्रीमे संख्याएं योग के प्रीमे संख्याएं योग के सहाचरिय योग के लिए योग के लिए सहाचरिय होती है यहीं से किसी तीन है या चार उचे पांच हो किसी को आप पहले जोड़े किसी को बाद में जोड़े कोई फरक नहीं पड़ता है अब व्यवकलन के लिए माले हम लेते हैं दो बटा तीन माइनस तीन बटे चार माइनस पांच बटे छे माले यह ले लिया है पहले इन दो को करेंगे फिर इसमें और अगले में स्टेप में ये और फिर उसके साथ तो देखिए इसमें क्या होता है दो बटा तीन माइनस चार और छे का लगुतम आता है बारा और बारा को चार से भाग करेंगे उत्तर आएगा तीन 3 को 3 से गुना करेंगे 9 12 को 6 से भाग करेंगे उत्तर आएगा 2, 2 को 5 से गुना करेंगे 10 तो क्या उत्तर आ गया देखिया 2 बटा 3 माइनस अंदर आ गया माइनस 1 बटे 12 अब अंदर भी माइनस 12 भी माइनस तो क्या बन गया 2 बटा 3 माइनिस माइनिस पलस एक बटे बारा और इसका लगुत्तम कितना आ गया बारा अब बारा को तीन से भाग करेंगे तो उत्तराएगा चार और चार को उपर गुणा करेंगे दो से आठ और फिर बारा को बारा से भाग करेंगे उत्तराएगा एक और एक को एक से गुणा मारा नो बटे बारा काटना चाहों आपस में काट दो नहीं तो कोई बात नहीं चाहिए ही छोड़ दीजिया अब इसके बाद दूसरी तरह से ले लिजे दो बटा तीन माइनस तीन बटे चार यह इकठा लो और फिर माइनस पांच बटे छे करो अब इसका लगुतम दीजी आप क्या हैगा तीन और चार का लगुतम आता है बारा और फिर बारा को तीन से भाग करेंगे उत्तराएगा चार और चार को उपर दो से गुना करेंगे तो आठ फिर आगे माइनस बारा को चार से भाग करेंगे उत्तराएगा तीन और तीन को ती छे लगुतम लेजिए बारा अब बारा को बारा से भाग करेंगे उतराएगा एक और एक को उपर माइनिस एक से गुणा करेंगे तो माइनिस एक आगे फिर माइनिस है अब बारा को फिर छे से भाग करेंगे उतराएगा दो और दो को पांच से गुणा करेंगे दस माइनिस एक और माइनिस दस कितना बन गया माइनिस ग्यारा बटे बारा ये नो बटे बारा ये माइनिस ग्यारा बटे बारा दोनों समान नहीं है और समान नहीं है इस करके हम क्या इसका मतलब क्या हुआ यह व्यवकलन के लिए साचरिय नहीं है तो हम क्या कहेंगे प्रिमे संख्या व्यवकलन यानि घटाने के लिए मतलब अगर हम घटाने में करम बदल देते हैं आगे पीछे कर देते हैं तो उत्तर समान नहीं रहेगा जबकि जोड में समान रहेगा अब इसके बाद गुनन तीसरा तीसरी संक्रिया कौन से आगे हमारी गुनन गुनन में देखिया आप मालिया दो बटा तीन गुना आप वही चार बटे मालिया पांच गुना आपको साथ बटे चार या तीन कुछ भी लेलो ये दो पहले रख लिया पहले इनकी गुणा करेंगे फिर इसकी तो क्या जाएगा दो गटा तीन गुणा उपर उपर वालें करदो नीचे नीचे वालें करदो अगर आपस में कोई कटता हो तो आप काट भी सकते हैं लेकिन यहां कुछ नहीं cancel होता है इसलिए हम उपर की उपर साथ चोके 28 और नीचे नीचे वालों गुणा 5 तीए 15 अब भी कोई आपस में कटता हो तो काट लो नहीं तो नीचे नीचे वालों के और उपर उपर वालों के उपर की गुणा 28 दुने 56 और नीचे 15 थी पेंटालेस ब्राबर नहीं मत सोरे यह आ गया है अब हम दुबारा फिर पहले दो की लेंगे गुणा करेंगे गुणा में 7 बटे 3 पहले इनकी गुणा करो कटता हो तो काटो नहीं तो यू काटो कर दो चार दुनी 8 और नीचे 3 पंजे 15 गुणा में 7 बटे 3 अब यू कोई उपर नीचे कटता है नहीं कटता फिर वही 7 औठे 56 बटे 45 वही उत्तर आ गया इसका मतलब गुणन के परती सहचरिये हैं यानि आपको अगर 3 संख्याइं दे रखियों या 3 से ज्यादा कभी यह ऐसा ह तो किसी को पहले गुणा कर दो किसी को बाद में गुणा कर दो कोई फरक नहीं पड़ेगा इसलिए इसी तरह से पहले किसी को भी जोड़ो बाद में किसी को भी जोड़ो कोई फरक नहीं पड़ेगा लेकिन घटाने में ऐसा नहीं कर सकते वह सहचरिये नहीं है तो क्या कही पूर्णांक गुनन के सहचरिये होते हैं अब आखरी संक्रिया रहेगी भाग के लिए हम इसी को ले लेते हैं भाग का इतो करना है कोई ज़ुरूर नहीं हमें और बद रहे तो हम भाग के लिए लेते हैं कि मालों यह भाग है यह भी भाग फेले इन दो को भाग करेंगे फिर इसके साथ करेंगे दोबटा ठीम भाग चार बटे पांच और भाग को solve करना गुणा और उसको पलट देते हैं पीछे वाली को 7 वटे 3 का 3 वटे 7 करते हैं अब आपस में कोई कठते हैं तो काट दो नहीं तो गुणा करते हैं नहीं कठते हैं तो 2 वटा 3 भाग चार तीए 12 और नीचे कितना आजाएगा 35 अब इसको सोल करेंगे तो क्या है दो बटा तीन और भाग को किसमी बदलेंगे गुणा में और ये क्या करेंगे 35 बटे 12 हब कोई कटता है काट दो हाँ कटता है काट दो कोई बट में तो कितना उत्रा आया 35 बटे 18 अब पहले इस दो को लेजिए दो बटा तीन भाग चार बटे पांच ये दो पहले ले लिए और भाग साथ बटे तीन पहले इन दो को सोल करो क्या है या दो बटा तीन गुणा में पांच बटे चार भाग साथ बटे तीन कटता है तो काट दो हाँ कटता है दो दूनी चार उपर नीचे ही काटना है उपर उपर नी कटेगा नीचे नीचे नी कटेगा उपर से नीचे कटेगा और वो बी bracket के अंदर अंदर जिनके बीच में गुणा हो कहने का मतलब शिर्फ वही कटेगे अब क्या आ गया यह यह आ गया पांच बटे उपर रह गया 5 और नीचे आगया 3 दूनी 6 भाग 7 बटे 3 अब फिर देखो भाग करना है 5 बटे 6 गुणा 3 बटे 7 फिर कटता है हाँ 3 दूनी 6 कटता है कितना आगया 5 बटे 14 उदर कितना आथा 35 बटे 18 समान नहीं आया है इसका मतलब क्या है ये प्रीमे संख्या भाग के लिए साचरिय नहीं होती तो ये चारों संक्रिया हैं हमारी पूरी हो गई हैं आप इनको ध्यान से पढ़िएगा मैं बार बार कह रहा हूं कि इनके उपर आपने बहुत अच्छी तरह से ध्यान देना है बहुत अच्छी तरह से समझना है फिर भी न आये तो आप अपने टीचर से फिर बैठके दुबारा कंसल्ट कीजिए कि मुझे यहां से समझ में नहीं आया है तो जुरूरी है यह तभी सवाल आपको अच्छी तरह से आएंगे नहीं तो आप सवाल के रटे लगाते रहेंगे और वो बार बार आपको भूलते रहेंगे गनित को जो है आपने इंट्रेस्टिंग बनाना है तो उसके लिए यही तरीका है कि आप इनके जो गुण है उनको अच्छी तरह से आप पढ़िए अब आगे की बात आती है हमारी कि गुणा में सुन्ने की क्या भूमी का है और एक की क्या भूमी का बस छोटी-छोटी बाते हैं सुन्ने की भूमी का क्या है गुणा के अंदर अगर आपको साइद सबको ही पता होगा ये बात तो कि अगर हम किसी भी संख्या को जीरो से सुन्ने से गुणा कर देते हैं तो वो क्या हो जाती है सुन्य हो जाती है, यही सुन्य की भूमिका है तो सुन्य की क्या भूमिका है गुणा में सुन्य के लिए क्या भूमिका है कि अगर आप किसी भी संख्या चै वो प्रिमे संख्या हो सुन्य हो जाएगा, चै वो कोई पूरुन संख्या हो, चै वो कोई पूरुनांग हो, कुछ भी हो वो सुन्य हो जाएगा यह सुन्य की भूमिका है और अब आगे एक की क्या भूमिका है एक की भूमिका एक की भूमिका है कि आप एक के साथ किसी को भी गुणा कर दीजी कोई फरक नहीं पड़ता है वो यूका तूं ही रहेगा उसमें कोई अंतर नहीं आएगा यह एक की भूमिका है जैसे हम चार बटे पांच के साथ एक को गुणा कर दें तो चार बटे पांच ही आएगा पांच के साथ गुणा कर दें और सात्वी में आपको ध्यान हो तो पहले चेप्टर में यही किया था कि एक से गुणा करने पर वही उत्तराता है और अगर वही उत्तरा है तो उसको हम क्या बोलते हैं गुणा करने पर गुणन तत्समक यह इसका गुणन तत्समक है एक छोटी सी बात और अगर किसी संख्या में उसी का रेनात्मक जोड़ दिया जाए तो क्या होता है मालिया 5 5 में 5 का रेनात्मक जोड़ दे यानि क्या हो जगा 5-5 बराबर है सुने या आप यूँ कहिए कि माइनस साथ में इसका रिनात्मक जोड़ दें तो माइनस साथ का रिनात्मक क्या होगा साथ क्या हैगा सुनने माइनस च्यार बटे पांच में इसका रिनात्मक जोड़ दें तो सुनने यह पांच बटे साथ में इसका रिनात्मक जोड़ दें तो सुनने हमेशा रिनात्मक क्या होता है कि माइनस का पलस और पलस का माइनस यह रिनात्मक होता है इसको हम क्या कहते है योज्य परतिलोम यह माइनस साथ का योज्य परतिलोम साथ पांच का योज्य प्रतिलोम, माइनस पांच, माइनस चार बटे पांच का योज्य प्रतिलोम, चार बटे पांच, और पांच बटे साथ का योज्य प्रतिलोम, माइनस पांच बटे साथ, तो किसी भी संख्या में अगर उसका योज्य प्रतिलोम जोड़ दिया जाता है, तो वो संख्या सुनने हो जालती है, अब इसके बाद एक और, बस छोटी सी बात, और इसके बाद, हम सिरे प्रस्नावली के उपर ही आ जाएंगे, तो युज्य प्रतिलोम क्या होता है? कि उसका ही माइनिस करते हैं, और अब एक और व्यूत करम, व्यूत करम वो होता है, कि जिसके साथ गुणा करने पर उत्तर एक आए, वो व्यूत करम हो जाता है, जैसे पांच का व्यूत करम गुणा में करेंगे, एक बटे पांच, पांच का व्यूत करम क्या है? चिन नहीं बदलना तो 2 बटे 3 का व्यूत करम क्या होगा गुणा में 3 बटे 2 पलट दो क्योंकि प्रिमेश संख्या है एक 7 बटे 8 का व्यूत करम क्या होगा आठ बटे 7 एक, काट दो और साथ बटे आठ का व्योज्य परतिलोम व्योज्य परतिलोम क्या होगा इसका माइनस साथ बटे आठ तो व्योज्य परतिलोम में उत्तर क्या आएगा सुनने, समझे रहें ना ये व्यूत्करम है और ये व्योज्य परतिलोम है तो अब आजाईए आप पहली प्रसनावली के उपर और मैं इसके सवाल अगर आपके पास किताब नहीं है तो आपके सामने रख देता हूँ हो सकता है मुझे जहां तक वो है कि आपके पास सबके पास किताबें उपलब्द हो गई हो गई और फिर भी नहीं हो तो मैं एक बार आपके सामने ये प्रसनावली के एक दो तीन सवाल चार सवाल तक ये आपके सामने है अगर आपके पास किताब नहीं हो तो आप इसको जो है एक बार पॉज करके यानि दबल क्लिक करके इसको आप अपने पास मतलब इसको नोट कर सकते हैं कोपी के अंदर जो सवाल देखना आपको उसी कोज़़ों आप कोपी के ऊपर नोट कर लीजिएगा इसको और ये सबी आपके सामने उपस मतलब हैं दिख रहे हैं स्क्रीन पे आप इसको बार-बार पोज करके आगे पीछे करके जो है इनको नोट कर सकते हैं अब पहला सवाल है कि एक-एकी सवाल लेंगे हम और बाकिया आप करते रहेंगे क्योंकि इन सब के उधारन हम ले चुके हैं इसलिए ज्यादा इस पर समय लगाने की अवशक्ता है ही नहीं और यह हमारी एक्सरसाइज एक दसमलो एक आगे प्रस्तनावली एक्सरसाइज एक्स एक दसमलो एक यह सुरू हो गई है मालिया हम इसका दूसरा सवाल ले लेते हैं पहले का दूसरा सवाल दो बटा पांच गुणा माइनस तीन बटे साथ माइनस एक बटा छे गुणा तीन बटे दो पलस एक बटे चोदा गुणा दो बटे पांच यह कहता है कि उचित गुण धर्मों का उपयोग से निमली खितका मानगा constant कीजए अब इसमें उचित गुण धर्मों का हमने उपयोग करना है और इसका मानगा सीधा सा है इसमें देखose क्या ऐसा कोई है कि जो सभी में से बारा जाए नहीं है कोई तो आप सीधा जैसे आपको पता है वैसे ही कीजिएगा पहले आप देखिए इसमें क्योंकि ये दो गुणा में है फिर ये माइनिस करके ये दोनों आपस में गुणा में है और फिर ये पलस करके दो आपस में गुणा सबसे पहले गुणा करनी होती है क्योंकि आपने अगर ध्यान हो तो board mask का तरीका कि सबसे पहले bracket को खोलना है फिर गुना करनी है ठीक है ना पहले bracket को खोलना होता है bracket अगर हो तो board mask का ये तरीका है do d ma s तो सबसे पहले bracket खोलनी होती है फिर off का आता था अजकर नहीं आता है और bracket कोलने के बाद आपको भाग करनी होती है D मतलब division भाग के बाद आपको गुणा गुणा के बाद आपको जमा और जमा के बाद आपको घटा तो ये तरीका होता है solve करने का तो पहले गुणा की जिजिन के बीच में गुणा है आप इन दोनों को देखिए क्या आपस में कोई कटता है नहीं कटता है तो गुणा कर दिजिए उपर-उपर की और नीचे-नीचे की और 1-1 पलस है तो क्या हैगा माइनस ही आएगा 6 बटा 35 इसमें कटता है हाँ कट रहा है तो काट दो अब उपर-उपर वाले गुणा 1 और नीचे-नीचे क्या आजाएगा 2 दूनी 4 कैस में कटता है यह सिसमी कटता है 7 पलस 1 बटा 35 अब इसका लगुत्तम ले लीजिए और कोई वो नहीं है हमारे पास इनका लगुत्तम ले जी आप यूँ भी कर सकते थे कि इन दोनों को इकठा कर लेते पहले और फिर आपका हो जाता लेकिन कोई बात नहीं ऐसे भी ठीक रहेगा क्योंकि इन दोनों में 2 बटा 5 2 बटा 5 था इकठा करके कर सकते थे आप लेकिन कोई आवशक्ता नहीं इस तरह से कीजिए इंका लगुतम लीजिए 35, 4 और 35 का 35, 4 और 35 का लगुतम बनेगा 140 आपको लेना आता होगा भाग वीदी के दुबारा वही लीजिएगा और इसको हम इसे भाग करेंगे 140 को 35 से तो उत्तर आएगा 4 और 4 को उपर गुना करेंगे तो उत्तर आगया 24 और वो भी माइनस का फिर इसके बाद इसको गुना करेंगे भाग करेंगे सोरी आगे माइनस से माइनस लगाएंगे 140 को 4 से भाग करेंगे तो 35 और उपर एक है तो 35 गुना 35 पिर आगे पलस है 143 को 35 से बार करेंगे चार चार एकम 4 तो बाप देखिए माइनिस माइनिस वालों को पहले जोड लीजिए और इसको फिर अलग से कर लेंगे या आप पहले इनको जोड लीजिए फिर इसको कर लेंगे आपकी मर्जी है उसमें कोई वह नहीं तरीका यह कर लो माइनस माइनस वालों को जोड़ लो तो क्या आजएगा 4, 5, 9 और 3 और 2, 5 माइनस और पलस 4 बटे 140 और यह क्या आजएगा 69 और 4 माइनस 55 आएगा और बटे 140 यह कटते हैं आपस में 5 से देखोंगे 5 से 11 और यह 5 से 5 दूने 10 और 4 बच गए और 5 अठे 40 तो माइनस ग्यारा बटे 28 चिन का बहुत ध्यान रखना है आपने माइनस है तो इस तरह से यह आपका उत्तर निकल गया आपने यह करना है खुद ही करना यहां से नहीं देखना है पहले का पहला आप खुद करेंगे अगला आपको पता है योज्य परतिलों में आप खुद लिखेंगे मैं कुछ नहीं बताऊंगा और उस से अगला है तीसरा सवाल कि एक्स ब्राबर ग्यारा बटे 15 एक्स ब्राबर माइनस 13 बटे 17 के लिए सत्यापित कीजिए कि माइनस एक्स हाँ एक सवाल कर लेता हूँ मैं तीसरे का दूसरा दूसरा सवाल तीसरे का एक्स ब्राबर है माइनस 13 बटे 17 आपने क्या करना है माइनस माइनस एक्स ब्राबर है एक्स यह सत्यापित करना है यहां एक्स का मान क्या है माइनस 13 बटे 17 तो आप देखिए माइनस लगाईए फिर ब्रेकेट लगाईए फिर माइनस लगाईए और यहां पर फिर फिर माइनस है क्योंकि X में ही माइनिस है तो यहां डबल बड़ी ब्रेकेट लगा दो पहले और फिर ब्रेकेट माइनस 13 बटे 17 देखो यह तो X है उसके बाहर माइनिस और फिर ब्रेकेट के बाहर माइनिस यह हो गई अब आप देखें यह क्या आएगा माइनिस और माइनिस गुनाओ कि क्या हो जाए पलस और पलस और फिर क्या आएगा अंदर क्या है माइनिस तेरा बटे सत्रा बहार तो क्या हो गया पलस हो गया अब पलस माइनिस क्या बनेगा फिर माइनिस बनेगा तेरा बटे सत्रा तो यह किस के बराबर है एक्स के बराबरी स्क्क्राइब है एक्स चीन एकते नहीं हो सकते सहे एक जैसे 1,0-6,9-9,8-2-6,9-1,0-6,9-10,9-1,200,7-1,0-13, चोथे सवाल, क्योंकि चार तक की रकम आपके पास स्टेटमेंट है, अगर आपके पास किताब नहीं है तो की बात कर रहा हूँ, तो आप इसमें देखिए, मालिया हमारे पास ये है, माइनस पांच बटे आठ चोथा भाग तीसरे का, सोरी, चोथे का चोथा भाग, माइनस प पास ये है, कि आप इसको पलट दो, और इसको भी पलट दो, क्या जाएगा, एक तरीका तो ये है कि माइनस आठ बटे पांच, गुणा में, माइनस साथ बटे तीन, ये इसका गुणात्मक परतिलोम है, दोनों को पलट दो, अब यहाँ पर, तो आप, क्योंकि प्रतिलोम क्या होता है, बस पलट दो, और कुछ नहीं, जो नीचे उसको उपर, उपर वाले को नीचे, ये उसका गुणात्मक प्रतिलोम है, चोथा सवाल आप खुद करेंगे, पांचवाँ, देखिए ये सवाल को मैं बिलकुल आपकी सहायता अभी नहीं करूँगा, अगर आपको कोई डाउट हो, तो आप जो है, बिलकुल जो नंबर आपको दिया गया है, और मैं दुबारा दे दूँगा, उसमें आप सहायता ले सकते हैं, कि हमें नहीं समझ में आ पांचवाँ भी, चार, पांच, छे सवाल देखिए, नहीं किताब मुझे जहां तक मैं मानता हूँ किताब होगी आपके पास, लेकिन फिर भी आप चोथा सवाल अगर कुछ रह गया हो, तो दुबारा देख लीजी, चोथा सवाल दुबारा आगया है, पांचवाँ है आपके सामने, छटा भी है आपके सामने, मगले सवाल भी दिखाई देता हूँ, पांच, छे, साथ, आठ, नो, यह सभी सवाल आपके सामने, फिर आगए, पांचवाँ दुबारा, छे, साथ, आठ, नो, यह सवाल आपके सामने, आप इनको, रकम जो इनकी है, यानि जो स्टेटमेंट है, उसको आप पहले उतार लीजिएगा, और कोपी पे फिर आप करना शुरू कीजिएगा, सभी सवालों का हिंट मैं जुरूर दूँगा, इसमें 11 ही सवाल है, वो भी मैं दिखा लेता हूँ, आगे चायाज नहीं हो पाएंगे इसमें, लेकिन फिर भी हो सकता है आप में इस कुछ बच्चे ट्राई करें अपने आप, तो, यह थी, और सवाल नंबर पाँच, जैसे कि आपने इन में से मैं हिंट नहीं दूँगा, क्योंकि आप बिल्कुल ठीक है, इसमें हिंट देने की आउश्यक्ता नहीं है, जो पीछे पहले और दूसरे और इस लेक्चर के अंदर जो बताया गया है, वही चीजें हैं इसके अंदर, ताकि आप उन, आपको नहीं पताओ, तो आप उनको दुबारा पढ़ें, दुबारा देखें उसको, कि हाँ, क्या बताया गया था, कि ये देखें, पहले की दूसरे से गुणा, और दूसरे की पहले से गुणा, अगर बराबर हो तो उसको क्या बोलते हैं, वो कौन सा गुण ध्रम है, ये पहले और दूसरे में यही है, और तीसरा तो अभी अभी करवाया था कि उत्तर एक आ रहा है फूसी को उस पलट कर गुना करना एक उत्तर आए तो क्या होता है गुनात्मक परतिलोम मैं फिर भी बता देता हूं और इस 6 बटे 13 को माइनस 7 बटे 16 के व्यूत करम से गुना कीजिए से गुना करना है तो व्यूत करम क्या हो जाए इसका उल्टा हो जाएगा 16 बटे 7 हो जाएगा और माइनस का रहेगा माइनस का कोई बात ने नीचे लगा उपर लगा उससे कोई फरक नहीं पड़ता इसकी गुना आप खुद निकालेंगे बताए कौन से साथमा सवाल देखिए बताए कौन से गुन धरम की साहिता से आप इसका रूप में अविकलन करते हैं पहले को ये देखिए ये दे रखा है आप समझ गए होंगे आज ही हमने ये किया है एक बटा तीन गुना छे गुना चार बटा तीन फिर को बताएए कौन से गुन दण की साहिता से आप इसको को के रूप में अविकलित करेंगी ये एक बटा तीन गुना छे गुना चार बटे तीन इसको इस रूप में अविकलित करने कौन सा? है ये आज ही किया है देखिएगा आप दुबारा और खुद समझने कोशिश कीजिए क्योंकि बच्चों जितना उत्तर बताने में मुझे एक सेकिंड का समय नहीं लगता लेकिन मैं चाहता हूँ कि आप अपने आप करें जब आप अपने आप करना सीखेंगे तो आपका गनित में इंटरेस्ट होएगा और आपको ये लगेगा कि मैंने खुद किया है बनाया आंसर नहीं लिया है अब ही आप इसको जो है तरीका क्या है अगर आपको मालिया नहीं भी आता है तो आप इसी लेक्चर को दुबारा सुरू से पढ़िए और देखी ये वाला तरीका किस में अपनाया गया था कि पहले की गुणा अगर लए दो के साथ गुणा और पहले दो की गुणा तीसरे की साथ गुणा ये कौन सा गुण ध्रम था उसका नाम देखना है आपने आठवा सवाल खुदी बताएंगे आप क्या माइनस एक से एक बता आठ का गुणात्मक परतिलोम आठ बते नो है पहले इसको सोल करो चटी में भी आता था ये ये मिश्रित भिन है आठ हेकम आठ और एक नो माइनस नो बता आठ और ये है आठ बते नो क्या ये इसका गुणात्मक परतिलोम है आत्मक परतिलों नहीं है 9 आप खुद करेंगे इसी तरह से 10 और 11 आप खुद ट्राई कीजिएगा नहीं तो आप अगर नहीं होता है तो आप अपने टीचर से कुंटेक्ट करें नहीं तो फिर इस नंबर पर आप मेरे पास WhatsApp कर सकते हैं प्रस्नावली एक दस्मलो एक और सवाल संख्या ये कक्षा आठ्मी ऐसे करके कक्षा अवश्या लिखना है प्रस्नावली का नाम और सवाल की संख्या आप लिखकर इस पे WhatsApp कर दीजिए आपको उत्तर मिल जाएगा यदि ज़्यादा ऐसे उत्तर मेरे पास कल सुबह तक कल ग्यारा बजे तक बारा बजे तक भी अगर इस ज़्यादा तर बच्चों के कुई सी प्रशन के लिए उत्तर मतलब आएगा कि हमें नहीं आया तो वो फिर उसका लेक्चर बना दिया जाएगा धन्यवाद, हैवे नाइस दे और प्लीज एक मेरी हमबल रिक्वेस्ट है आपसे के आप लाइक करें जो अपवर्ड थम्ब है जो उपर की तरफ उसको दबाईए प्रेस कीजिए वीडियो लेक्चर जब चलता है उसके नीचे आया हुआ है ऐसे तो उसको प्रेस कीजिए प्लीज जो लाइक है निले रंग के अंदर आया हुआ होगा उसको प्रेस कीजिएगा और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है लाल रंग में अगर आपके वीडियो के नीचे सब्सक्राइब लिखा आ रहा है लाल रंग में तो किर्पया उसको भी दबाईए अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको दबाईए आप और ये इसके साथ बेल आइकोन भी है उसको भी दबा सकते हैं उसके दबाने से फाइदा होगा कि जब भी मेरा वीडियो लेक्चर तयार होगा आपके पास सूचना अपने आप पहुंच जाएगी धन्यवाद, हैवे नाइस दे खुश रहें, स्वस्थ रहें और घर में रहें और बड़ों का कहना माने हैवे नाइस दे